हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टो दे चैनल, नया दिन, नया वीडियो, नया प्रोड़क्ट और आज का जो प्रोड़क्ट है यह एक्दम नया ही है यह देखें आप इस कूडल कंपनी के यह ट्विस्टेवल क्रियोंस हैं यह जो twistable crayons है इन में आखिर feature क्या है इसके बारे में मैं अभी आपको open करके दब आपको दिखाऊंगा तब आप समझ में आएगा कि आखिर twistable crayons और normal crayons में क्या difference है तो सबसे पहले मैं आपको normal crayons शो करता हूँ नॉर्मल crayons अगर आप देखते हैं तो नॉर्मल crayons आपको कुछ इस तरीके के मिलेंगे यह इस कुडल कंपनी के मैं open करके आपको दिखा रहा हूँ कि यह wax crayons होंगे और इसके उपर एक cover चढ़ा होता है यह जनरली cover उस color का होता है जिस color का यह crayons होता है तो यह है normal crayons और अब जो यह twistable crayons है यह देखेंगे जब मैं इसको open कर रहा हूँ तो सबसे पहले तो आप देखो कि यह एक plastic cover में है चलिए ठीक है कोई बात नहीं मेरी बेटी रितिशका कह रहे है कि मैं आपको red color open करके दिखा हूँ तो यह मैंने red color ले लिया है अब ठीक है बटा चलिए ठीक है तो अब मैं आपको red open करके दिखाता हूँ तो यह red color में अब आप देखेंगे कि यह सबसे पहला जो इसमें difference है normal crayons और इस twistable crayons में कि यह normal crayons के उपर केवल paper का cover होता है और इसके उपर plastic का cover है तो सबसे पहला difference तो यह है plastic cover होने से यह safe रहेगा तूटेगा नहीं दूसरा इसके बाद अब हम क्या करेंगे यह इसके एक side इसमें है cap यह इसकी cap है और cap के बाद यह है यहां से इसको use करने के लिए कि इस तरीके से इसे use कर सकते है अच्छा हाँ चलिए बिटब आपको use क करके जरा बताओ कैसे use कर सकते हैं नीचे paper पर हाँ यह और आगे थोड़ा सा यह इदर ने इदर ने इसको इस तरीके से use कर सकते हैं वेरी गूड यह देखिए उसने बताया आपको अब क्या है कि जब इस तरीके से बच्छे लिखेंगे लिखने के बाद क्या होगा कि यह थोड़ी सी छोटी हो जाएगे फिर अब सवाल यह उठता है कि जब इसकी चोटी हो जाएगे तब इसको हम यह बच्छे किस तरीके से यूज कर सकते हैं तो यहां पर जो concept यूज होगा यह ट्विस्ट अप क्रियों यह जो बैक साइट में यहां जो टिप दिए अगर आप इसको रोटेट करते हैं तो यह देखिए रोटेट करने पर यह टेप इसके आगे को आते जाएगे तो अगर आपको इसका जो concept है वो आपको समझना हो तो आप समझ सकते हैं कि इस तरीके से लिडिज के लिप स्टिक में जो concept यूज होता है या फैबी स्टिक में जो concept और जब यह पूरा जब पूरा खतम होजा है तो यह इस तरीके से यह जब यह यहां तक खतम होजा है तो यह पूरा यहां तक इसको यूज किया जा सकता है तो यह था ट्विश्ट अप क्रियोंस इसकोडल का अब मैं आपको इसके प्राइस के बारे में बताऊं यह जो इसके पैकिंग है यह शिक्स कलर्स की पैकिंग है और यह जो शिक्स कलर्स हैं इनका MRP है 99 रुपीज तो अब अगर डिफरेंस देखें इसमें MRP का तो जो नॉर्मल क्रियोंस हैं नॉर्मल क्रियोंस आपको जहां 50 यह 35 रुपीज में मिल जाएंगे वहीं यह ट्विश्ट अप क्रियोंस आपको 100 रुपीज में उनली 6 शेड्स मिलेंगे तो यह आशा है कि आपको य समझ में आ गया होगा और आप अपने बच्चों के लिए एक बार यह क्रियोंस लाग कर चेक जरूर करना चाहेंगे कि इनका परफॉमेंस कैसा है और आखिर बच्चे इनको यूज किस तरीके से करते हैं तो आपको यह आज के प्रोड़क्ट का रिव्यू कैसा लगा इसके तरीके के प्रोड़क्ट के बारे में जानकारी के लिए आप चैनल से जोड़े तरहिए जुडने के लिए आपको मालूम है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है और हां गंटी बजाना बिलकुल मत बूले क्योंकि जब तक आप गंटी नहीं बजाएंगे आपके पास लेटेस